चम्बजिला के डल्होजी विदानसवक्षित्र भी भारी बारिश ने तबाही मचाने का कारे किया है, जिसके चलते लोगों का जन्जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। डल्होजी विदानसवक्षित्र के अंतरगत आने वाले दिगाई, पंचायत के कई गाउं में बारिश के चलते कई लोगों के फसले बर्बाद हो गई है। इसके लावा लोगों के घरों में पामी घुसाया है जिसके चलते कई घरों को खत्रा भी पैदा हो गया है। जगे जगे लैंड्सलाइट होने के चलती लोगों की मुश्किले बढ़ने लगी हैं। अलगी इस पंचायत के कई गाउं में लैंड्सलाइट से घरों को खत्रा हुआ है जिसको लेकर लोग सहमी हुए हैं। इसको लेकर गाउं की लोगों ने जहां जहां दिक्कते हुई हैं। गई घरों में खत्रा पैदा हो गया है। इसके लावागा जमीने भी बरबात हो गई हैं। हम सरकार से मांग करते ही हैं कि हमारी इस समस्या का जल्द सामाधान किया जाए ताकि हमें दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। आज हम अपनी ग्राम पंचायत दिगाही के जो हमारे जितने बार्ड हैं हर बार्ड का हम जाकर के जो है वो दोरा कर रहे हैं। ग्राम पंचायत प्रधान भी हमारे साथ हैं और हमारी जो पंचायत हैं हमारे जितने भी पांच बार्ड हैं पांचों बार्डों में जो हैं वो बहुत जादा नुकसान हुआ हैं लैंड स्लाइड हुई हैं जगा जगा इतना भगवान का शुकर है कि जानमाल का तो कोई न जर्दनाक हो चुकी है और शालना गाउं तो मितलब एक भी घर आशा नहीं है जो सेफ है हर घर के अंदर से जो है वो पानी निकल रहा है और हम प्रशाशन से और पंचार प्रसमीजी से भी निवेदर करना चाहेंगे कि जितना हो सकता है उतनी मदद करने की कोशिश करें अब भाड़ी मुश्क्ट लगने करो खर क्या आरा है जख घर कर देख लिए सार नागर बाड़े उठी करी आए सार रात लाएकर ते तालिगाई कर पानी बदलू जख जेना राती उठ घर को दो डाई वजे तो बादा सार नागर बाड़े जगे रहती है जबलू ते आपको बता दे कि भारी वारिश ने तबाई मचाने का काम किया है जिसके चलती लोगों का जंजेवन अस्तव्यस्त हो गया है कई घरों में खत्रा पैदा हो गया है इसके लावा जमीने भी बरबात हो गई है लोगों ने सरकार से गोहार लगाई है कि उनकी समस्या का पठान किया जाए अब देखना होगा कि सरकार क्या मदद करती है पंजाब के से टीवी के लिए चंबा से मन्जूर पठान की रिपॉर्ट